हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और स्वागत है आपका essentials of medical science में। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि किस तरह से एसिटाइलकोलिन बना था, किस तरह से उसका रीअपटेक हुआ कोलिन का, किस तरह से डिग्रेडेशन हुआ एसिटाइलकोलिन का, बोटुलिनम टॉक्सिन के यूजेस, इन सब चीज़ों की बात हमने लास्ट वीडियो में कर ली थी। और इस वीडियो में हम बात करेंगे एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स के बारे में। तो एसिटाइलकोलिन एक्ट करता है दो तरह के रिसेप्टर्स पे, एक Nicotinic Receptors पे, एक Muscarinic Receptors पे। तो एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स का मतलब एक तरह से यहाँ पे है Cholinergic Receptors. तो Cholinergic Receptors बेसिकली तो एम वाले होते हैं, मस्करिनिक है इसलिए एम वर्ड आया यहाँ पे। और एक होते हैं Nicotinic Receptors जिनको हम एन वर्ड से डिनोट करते हैं। तो एसिटाइलकोलिन दो तरह के रिसेप्टर्स पे एक्ट करता है, एक निकोटिनिक एक मस्करिनिक। निकोटिनिक मतलब कि एन, मस्करिनिक मतलब कि एम, ठीक है। तो जो Nicotinic Receptors हैं वो फर्दर दो तरह के होते हैं, एक एन एन रिसेप्टर्स, एक एन एम रिसेप्टर्स। तो बताऊंगा कौन सा कहाँ प्रेजेंट होता है, अभी याद रखो कि Nicotinic रिसेप्टर दो तरह के होते हैं, एक एन एन रिसेप्टर और एक एन एम रिसेप्टर। और Muscarinic Receptors जो है एम वाले वो होते हैं टोटल पांच तरह के, M one, M two, M three, M four, M five. तो ये पांच तरह के Muscarinic Receptors होते हैं, M one, M two, M three, M four, M five. ये पांच होते हैं Muscarinic Receptors और दो तरह के होते हैं nicotinic, N N and N M. अब जो Nicotinic Receptors है वो होते हैं आइनोट्रोपिक रिसेप्टर्स। अब आइनोट्रोपिक का मतलब अगर मैं समझाऊं तो कुछ इस तरह का इसकी रोजेट फॉर्म का स्ट्रक्चर होता है इसका, इस तरह से, ठीक है। और बीच में एक गैप होता है, बीच में होता है एक गैप, जिस गैप से एंट्री होती है सोडियम आयन की। तो ये जो रिसेप्टर हैं ये क्या करते हैं, जब इसके ऊपर एसिटाइलकोलिन एक्ट करता है इन रिसेप्टर के ऊपर, जब यहाँ पे एसिटाइलकोलिन आके बाइंड करेगा इन रिसेप्टर से, तो ये सोडियम आयन की करा देते हैं एंट्री। तो जब सोडियम आयन की एंट्री होती है किसी भी सेल में तो वो हो जाता है डीपोलराइजेशन। तो इसी वजह से जो एन एन और एन एम रिसेप्टर है वो होते हैं एक्साइटेटरी रिसेप्टर्स। तो आइनोट्रोपिक रिसेप्टर्स क्यों बोला, क्योंकि ये आयन को कंडक्ट करते हैं, मतलब ये कंडक्ट कर रहे हैं सोडियम को, सोडियम की एंट्री करवा रहे हैं, और ये एक्साइटेटरी हैं क्योंकि सोडियम की एंट्री होने के बाद जो है नर्व जो है वो डीपोलराइज करती है, कोई भी नर्व होगी या सेल मेम्ब्रेन होगी वो डीपोलराइज करती है सोडियम की एंट्री के कारण। तो ये हो जाता है एक्साइटेटरी। तो मतलब एन एन और एन एम Nicotinic Receptors दोनों के दोनों एक्साइटेटरी होते हैं। जबकि बात करें Muscarinic Receptors की, M one, M two, M three, M four, M five की, तो ये होते हैं जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स। तो ये जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स क्या होते हैं, ये क्या करते हैं ना, जब एसिटाइलकोलिन या आके बाइंड करते हैं रिसेप्टर पे तो क्या होता है, या तो सी ए एम पी बढ़ता है या सी जी एम पी बढ़ता है। इस इन सब ये सब बढ़ के क्या करते हैं, या तो एक्साइटेशन कराते हैं या फिर इनिबिशन करते हैं। एक्साइटेशन कराएंगे या इनिबिशन करेंगे, तो क्या करेंगे ये जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स, ये आपको पढ़ना होगा जनरल फार्मा के अंदर। जनरल फार्मा में एक चैप्टर है रिसेप्टर्स से रिलेटेड जिसमें सब कुछ दे रखा है, जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स क्या होते हैं, आइनोट्रोपिक क्या होते हैं, सबके बारे में दे रखा होगा। तो वहाँ पे उनका मैकेनिज्म आप देखना, जो जो ज़रूरत पड़ेगी बीच में वो मैं बताता रहूँगा, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। तो मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि जो Muscarinic Receptors हैं वो जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स हैं।
और जो इनमें से एम वन, एम थ्री और एम फाइव जो ओड नंबर हैं, M one, M three, M five, ये तीनों होते हैं एक्साइटेटरी। तो याद रखना M one, M three, M five excitatory. अभी एक्साइटेटरी का क्या मतलब है ये आगे आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा, जैसे ही मैं अभी नेक्स्ट जो पार्ट बताऊंगा उसमें समझ आ जाएगा। अभी याद रखो एम वन, एम थ्री और एम फाइव क्या होते हैं एक्साइटेटरी, जबकि एम टू और एम फोर होते हैं इनिबिटरी। मतलब एम टू और एम फोर एक्टिविटी को डिक्रीज करेंगे और M one, M three, M five activity को बढ़ाएंगे, एक तरह से ऐसे समझ सकते हो। तो M one, M three, M five excitatory क्यों है? क्योंकि ये होते हैं जी क्यू टाइप। अब जो जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर होते हैं ना, वो तीन तरह के होते हैं, ये तो मैं बता देता हूँ, तीन तरह के होते हैं, जी एस, जी आई और जी क्यू। जी स्टिमुलेटरी क्या करते हैं, ये इंक्रीज करते हैं सी ए एम पी को। इनिबिटरी क्या करते हैं, डिक्रीज करते हैं सी ए एम पी को। और जी क्यू टाइप क्या करते हैं, ये जी क्यू टाइप करते हैं, ये बढ़ाते हैं I P three और डैग को। और I P three और डैग जब बढ़ता है, डाइसाइल ग्लिसरॉल या फिर आइनो इनोसिटोल ट्राइफॉस्फेट जब बढ़ता है, ये क्या कराता है, ये कैल्शियम को बढ़ाता है। और कैल्शियम आयन क्या करता है आप सबको पता है, ये क्या कराएगा, डिपोलराइजेशन करा देगा। तो इसी वजह से जी क्यू टाइप वाले एक्साइटेटरी होते हैं और G I type, G I type क्या करेगा, सी ए एम पी के लेवल को कम करेगा, जिस वजह से वो इनिबिटरी होते हैं। तो M two, M four G I type होते हैं और एम वन, एम थ्री और एम फाइव क्या होते हैं, G Q type. G Q type मतलब एक्साइटेटरी होंगे और M two, M four even number वाले इनिबिटरी होंगे। तो ये हैं हमारे पास टोटल रिसेप्टर्स एसिटाइलकोलिन के, एन nicotinic receptor और Muscarinic Receptor. अब बात करेंगे एक एक करके इनकी लोकेशन, एन एन कहाँ होता है, एन एम कहाँ होता है, फिर बात करेंगे एम वन कहाँ होता है, M two, M three, M four, M five, इन सब की लोकेशन कहाँ होती है हमारी बॉडी में, उसकी हम बात करेंगे एक एक करके। तो लोकेशन के अंदर सबसे पहले शुरुआत करेंगे निकोटिनिक के साथ, और निकोटिनिक में हमारे पास दो थे, एक एन एन और एक N M. N N receptor की बात करें तो नाम एन एन क्यों पड़ा है, क्योंकि ये निकोटिनिक है, कैपिटल एन का मतलब निकोटिनिक, और जो उसके नीचे एक और एन लिखा हुआ है उसका मतलब है न्यूरोनल। मतलब जो एन एन रिसेप्टर होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन्स पे। कहाँ प्रेजेंट हैं, पोस्ट, सॉरी पोस्ट साइनेप्टिक कह रहा हूँ, पोस्ट गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स के ऊपर। मतलब ये गैंग्लियन था, हमने जब पढ़ा था, जो फर्स्ट वीडियो थी हमारी ए एन एस से related, autonomic nervous system pharmacology से रिलेटेड, हमने बात की थी एक प्री गैंग्लियोनिक नर्व्स होती हैं, फिर गैंग्लियन आता है, फिर वहाँ से स्टार्ट होती है पोस्ट गैंग्लियोनिक नर्व्स। जो प्री गैंग्लियोनिक नर्व्स है वो गैंग्लियन में रिले करती हैं और गैंग्लियन से स्टार्ट होती है पोस्ट गैंग्लियोनिक नर्व्स। तो जो पोस्ट गैंग्लियोनिक नर्व्स हैं वहाँ पे प्रेजेंट होता है एन एन रिसेप्टर, मतलब यहाँ प्रेजेंट है एन एन रिसेप्टर। तो पोस्ट गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स पे प्रेजेंट होता है N N receptor. Post ganglionic neurons पे भी कहाँ कहाँ पे, कौन कौन से सिस्टम की पोस्ट गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स पे, post ganglionic neurons of parasympathetic nervous system, post ganglionic neurons of sympathetic nervous system. देखो कितनी खास बात है, निकोटिनिक जो रिसेप्टर है एन एन रिसेप्टर, ये जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम पे भी प्रेजेंट है और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के पोस्ट गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स पे प्रेजेंट है। दोनों सिस्टम के पोस्ट गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स पे हमें एन एन रिसेप्टर ही मिलता है। इसको अगर आपको जानना है तो फर्स्ट वीडियो ध्यान से देखना, उसमें मैंने सब अच्छे से बता रखा है। तो अभी मैं सीधा जा रहा हूँ कि post ganglionic neurons of parasympathetic nervous system, sympathetic nervous system and adrenal medulla, इन तीनों जगह पे पोस्ट गैंग्लियोनिक न्यूरॉन्स पे प्रेजेंट होता है हमारा एन एन रिसेप्टर। और तो पैरासिम्पैथेटिक में क्या करता है, एसिटाइलकोलिन के रिलीज को बढ़ाता है। सिंपैथेटिक में क्या करेगा ये, नोरएपिनेफ्रिन और डोपामिन के रिलीज को बढ़ाएगा और एड्रिनल मेडुला से एपिनेफ्रिन के रिलीज को बढ़ाता है। तो कैसे बढ़ाता है ये आपको पता है। जब एसिटाइलकोलिन यहाँ से रिलीज होगा, यहाँ से एसिटाइलकोलिन जब रिलीज होगा, जब ये एसिटाइलकोलिन एन एन रिसेप्टर पे जाके एक्ट करेगा तो ये नर्व जो है ये क्या होगा, स्टिमुलस जो यहाँ से जाएगा इस नर्व के थ्रू ये नर्व एक्साइट हो जाएगी और स्टिमुलस जब जाएगा तो यहाँ से जब न्यूरोट्रांसमीटर निकलता है वो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में होता है एसिटाइलकोलिन, सिंपैथेटिक में होता है नोरएपिनेफ्रिन और डोपामिन, और जो सिंपैथेटिक के अंदर जो एड्रिनल मेडुला से जो निकलता है हार्मोन वो होता है एपिनेफ्रिन। तो ये तो हो गया सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और ये हो गया पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, सिंपल सी बात है। तो ये हो गया हमारा एन एन रिसेप्टर। नेक्स्ट बात करें एन एम रिसेप्टर। अब एम वर्ड क्यों आया यहाँ पे, क्योंकि ये प्रेजेंट होता है स्केलेटल मसल्स पे। Nicotinic Receptors जो स्केलेटल मसल्स पे प्रेजेंट है, ये पार्ट है सोमैटिक नर्वस सिस्टम का, क्योंकि ये हमारा वॉलंटरी कंट्रोल के अंदर आते हैं स्केलेटल मसल्स। तो एन एम रिसेप्टर पार्ट है सोमैटिक नर्वस सिस्टम का। इसका काम क्या होता है, ये करवाता है मसल को कॉन्ट्रैक्ट। एन एम रिसेप्टर मैंने बताया था एन एन और एन एम दोनों के दोनों एक्साइटेटरी हैं। एन एन ने एक्साइट करके न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करवा दिए। एन एम जब एक्साइट करेगा मसल को तो एक्साइट करने का मतलब क्या हुआ, कॉन्ट्रैक्ट कराएगा, मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी। तो ये करवाता है मसल कॉन्ट्रैक्शन। कैसे, सोडियम की एंट्री करवाएगा। मैंने बताया था एन एन और एन एम आइनोट्रोपिक रिसेप्टर्स हैं, सोडियम को कंडक्ट करवाते हैं, सोडियम की एंट्री करवाएंगे। सोडियम एंट्री का मतलब ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज अंदर की तरफ, तो मतलब डीपोलराइजेशन होगी, जिसकी वजह से मसल हमारी कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी। तो N M receptor muscle contraction करवाता है। और तो एन एम का जो एंटागोनिस्ट होगा, एंटागोनिस्ट का मतलब है उल्टा, एंटागोनिस्ट का मतलब क्या है, उल्टा काम करेगा। तो एनएम को जो ब्लॉक करेगा, एक तरह से बोल सकते हो एनएम का जो काम है उसको रोकेगा, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, नॉन डिपोलराइजिंग मसल रिलैक्सेंट्स। मतलब क्या हुआ, ये डीपोलराइज डीपोलराइजेशन नहीं होने देंगे। भाई एनएम रिसेप्टर क्या करा रहा था, डीपोलराइजेशन करा रहा था। अब एनएम को अगर हम ब्लॉक कर देंगे तो मतलब डीपोलराइजेशन नहीं होगी, तो नॉन डीपोलराइजिंग। और क्या कराएंगे, डीपोलराइजेशन नहीं होगी तो क्या होगा, मसल रिलैक्स करेगी। तो इसलिए इनको बोलते हैं नॉन डीपोलराइजिंग मसल रिलैक्सेंट्स। किनको, एनएम के एंटागोनिस्ट को, एनएम को ब्लॉक करने वालों को। इसमें आते हैं क्यूरेयर वाले ड्रग्स, क्यूरियम, क्यूरोनियम और क्यूरिन। जिन ड्रग्स में आखिरी में ये चारों में से कोई एक भी मिल गया ना, वो मतलब है एनएम का एंटागोनिस्ट है, वो मसल को रिलैक्स करवाएगा। एग्जाम्पल डी ट्यूबोक्यूरेयर और वैक्यूरोनियम, ये एग्जाम्पल्स हैं एनएम के एंटागोनिस्ट के। तो ये हो गए हमारे Nicotinic Receptors की लोकेशन।
अब हम बात करेंगे हमारे Muscarinic Receptors, मतलब एम रिसेप्टर जो थे M one, M two, M three, M four, M five, उनकी लोकेशन कहाँ कहाँ होती है। तो सबसे पहली बात, जो M one, M two, M three, M four, M five पांचों के पांचों प्रेजेंट होते हैं हमारे सी एन एस में। सी एन एस में पांचों के पांचों मिलेंगे। एम वन प्रीडोमिनेंट होता है वो अलग बात है, लेकिन मिलते पांचों हैं, जिसमें से एम वन सबसे ज़्यादा मिलता है सी एन एस में। मेन लोकेशन आपको दो याद रखनी है, एक हिप्पोकैम्पस में और एक बेजल गैंग्लिया में। हिप्पोकैम्पस में जो एम का रिसेप्टर है, जब उस पर एसिटाइलकोलिन एक्ट करता है, मतलब जब एसिटाइलकोलिन एम रिसेप्टर पे एक्ट करता है हिप्पोकैम्पस के अंदर, तो मेमोरी बढ़ाता है और कोग्निशन बढ़ाता है, मतलब हमारी मेमोरी को बढ़ाने का काम करता है एसिटाइलकोलिन एम रिसेप्टर के ऊपर एक्ट करके हिप्पोकैम्पस के अंदर क्या करता है एसिटाइलकोलिन, हमारी मेमोरी बढ़ाता है। तो इसको कहाँ यूज़ करेंगे, मेमोरी बढ़ा रहा है तो इसको यूज़ करते हैं अल्जाइमर्स डिजीज़ में। अल्जाइमर डिजीज़ में क्या होता है ना, कोलिनर्जिक जो न्यूरॉन्स होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। तो ये क्या, ये क्या कर रहा है, एसिटाइलकोलिन क्या कर रहा है, हमारी मेमोरी को बढ़ा रहा है, और अल्जाइमर डिजीज़ में मेमोरी कम हो जाती है। तो इस वजह से cholinergic drugs दिए जाते हैं अल्जाइमर डिजीज़ के अंदर। जबकि बेजल गैंग्लिया में बात करें, बेजल गैंग्लिया में यही एसिटाइलकोलिन डोपामीन को कम करता है। ये बात याद रखना, बेजल गैंग्लिया में एसिटाइलकोलिन और डोपामीन का लेवल ऐसे चलता है, मतलब डोपामीन बढ़ेगा तो एसिटाइलकोलिन कम हो जाएगा, एसिटाइलकोलिन बढ़ेगा तो डोपामीन कम हो जाएगा। तो वही बात है कि बेजल गैंग्लिया में जब एसिटाइलकोलिन एक्ट करता है तो वो डोपामीन के लेवल को कम करता है, और डोपामीन कम करता है तो आपने फिजियोलॉजी पढ़ी है फर्स्ट ईयर में, डोपामीन अगर कम होता है तो उस वजह से एक डिजीज़ होती है जिसको बोलते हैं पार्किंसंस डिजीज़। तो डोपामीन के कम होने के कारण होती है पार्किंसंस डिजीज़। इस वजह से पार्किंसंस डिजीज़ में क्या देंगे अब, एसिटाइलकोलिन तो डोपामीन को कम कर रहा है और डो, डोपामीन हमें बढ़ाना है। किसी को पार्किंसंस डिजीज़ है मतलब उसका डोपामीन कम हो रखा है, तो हमें तो डोपामीन को बढ़ाना है ना, तो हम कौन से ड्रग्स देंगे, एंटी cholinergic drugs देंगे जो एसिटाइलकोलिन को कम करेंगे। मतलब डोपामीन को बढ़ा नहीं सकते तो क्या हुआ, एसिटाइलकोलिन को कम कर दो, लेवल बराबर लेके आना है। मतलब ये एसिटाइलकोलिन है और ये डोपामीन है, इनका लेवल ऐसे चलता है। अगर डोपामीन कम हुआ तो हम क्या करेंगे, हम एसिटाइलकोलिन को भी कम कर देंगे। तो इसी वजह से अगर किसी को पार्किंसंस डिजीज़ है तो उसमें हम देते हैं एंटी cholinergic drugs, और अल्जाइमर्स डिजीज़ में देते हैं cholinergic drugs. तो M one, M two, M three, M four, M five पांचों प्रेजेंट होते हैं सी एन एस में, एम वन प्रीडोमिनेंट होता है। सेकंड लोकेशन की बात करें, अब बात करते हैं पेरीफ्री में। पेरीफ्री में बात करेंगे एक एक को लेके, एम वन को लेंगे, फिर M two, M three, M four, M five, पांचों की अलग अलग लोकेशंस देखते हैं कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं। पेरीफ्री मतलब ब्रेन के अलावा कहाँ कहाँ प्रेजेंट है। जो एम वन है, ध्यान देना यहाँ पे मैंने बताया था एम वन, एम थ्री और एम फाइव, ये पांच थे, मतलब सॉरी ये तीन थे, M one, M three, M five odd number वाले। ये क्या कर रहे थे, ये एक्साइटेटरी थे, और कौन से टाइप थे, जी क्यू टाइप थे, I P three और डैग को बढ़ा रहे थे, मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले। तो एम वन क्या है, जी क्यू टाइप है।
और M1 present होता है हमारे स्टमक के ऊपर। M1 है जी क्यू टाइप, प्रेजेंट होता है स्टमक के ऊपर, और स्टमक में क्या कराता है, एक्साइटेटरी है, तो एक तरह से एच सी एल की प्रोडक्शन को बढ़ाने का काम करता है। इस वजह से अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे आ रही हैं, अब आपको खुद को समझने वाली चीज़ें हैं ये। अगर मान लो किसी का एच सी एल पहले से ही बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, एच सी एल प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो क्या होगा, अल्सर होगा। तो एक तरह से बात करें एच सी एल की प्रोडक्शन को कम करने के लिए क्या देंगे, एम वन को ब्लॉक करने वाले ड्रग्स देंगे। तो इस वजह से एम वन ब्लॉकर जो ड्रग्स होते हैं वो हम देते हैं एच सी एल प्रोडक्शन को कम करने के लिए, क्योंकि एम वन हमारे स्टमक में प्रेजेंट है और वो एच सी एल की प्रोडक्शन को बढ़ा रहा है। ठीक है, अब बात करें एम टू। एम टू की स्पेसिफिक लोकेशन होती है हार्ट पे। देखो स्टमक में हमें कौन सा रिसेप्टर मिलेगा, एम वन रिसेप्टर मिलेगा। स्टमक में M two, M three, M four, M five नहीं मिलेंगे, स्टमक में मिलेगा एम वन, बहुत ज़्यादा अमाउंट में एम वन मिलेगा। हार्ट में बहुत ज़्यादा अमाउंट में एम टू मिलेगा। तो आपसे कोई पूछे कौन सा कोलिनर्जिक ऐसा रिसेप्टर है जो प्रेजेंट होता है हार्ट में, तो आप बोलोगे M two, mainly M two ही प्रेजेंट है। तो एम टू मैंने बोला था, एम टू और एम फोर क्या थे, ये इनिबिटरी थे दोनों के दोनों, एम टू और एम फोर इनिबिटरी थे। तो एम टू था जी आई टाइप, तो जी आई टाइप है तो हार्ट पे प्रेजेंट है, एम टू प्रेजेंट है हार्ट पे, तो क्या करेगा, हार्ट को इनिबिट करेगा, मतलब हार्ट रेट को कम करेगा। तो इसलिए मैंने यहाँ एरो नीचे की तरफ की है, इसका मतलब है कि हार्ट रेट को कम करेगा। कौन, एम टू रिसेप्टर के ऊपर जब एसिटाइलकोलिन एक्ट करता है तो वो हार्ट रेट को कम करता है। तो ये हो गया एम वन और एम टू। नेक्स्ट बात करते हैं एम थ्री की। तो एम थ्री जो है वो प्रेजेंट है रेस्ट ऑफ द बॉडी पे। M three is present in rest of the body. अब रेस्ट ऑफ द बॉडी में क्या क्या बच गया, स्टमक हो गया, हार्ट हो गया, अब क्या क्या बचे, सारे के सारे ग्लैंड्स बचे। और एम थ्री क्या है, एम थ्री एक्साइटेटरी है, जी क्यू टाइप है, तो एक्साइटेटरी है तो बढ़ाएगा किसी भी चीज़ को। तो ग्लैंड्स में जब ग्लैंड्स में जो एम थ्री रिसेप्टर प्रेजेंट है, अब आप एक बात ध्यान रखना, मैंने बोला एम थ्री रिसेप्टर ग्लैंड्स में है, तो ग्लैंड्स में बाकी रिसेप्टर भी हो सकते हैं, एम वन एम टू ये सब हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अमाउंट में होता है एम थ्री, तो मेन उसी का एक्शन होता है, बाकियों का एक्शन नेग्लिजिबल होता है। तो ग्लैंड्स में जो एम थ्री रिसेप्टर प्रेजेंट है, जब उस पर एसिटाइलकोलिन आके एक्ट करेगा तो वो क्या करेगा, एसिटाइलकोलिन सिक्रीशन को बढ़ाएगा, क्योंकि एक्साइटेटरी है एम थ्री, और सिक्रीशन बढ़ाएगा तो क्या होगा, स्वेटिंग बढ़ेगी। ग्लैंड से क्या क्या होता है, स्वेट ग्लैंड से स्वेटिंग बढ़ाएगा, लैक्राइमल ग्लैंड से लैक्राइमेशन बढ़ाएगा, सलाइवरी ग्लैंड पे एक्ट करके सलाइवेशन बढ़ाएगा, और पेनक्रिएटिक एंजाइम की सिक्रीशन को भी बढ़ाने का काम करता है कौन, एसिटाइलकोलिन, जब एम थ्री रिसेप्टर पे एक्ट करता है। तो एम थ्री रिसेप्टर ग्लैंड्स की सिक्रीशन को बढ़ाता है। तो क्या अब आपको यहाँ से क्या समझ में आया, जो cholinergic nervous system है वो क्या कर रहा है, स्वेटिंग बढ़ा रहा है, लैक्राइमेशन, सलाइवेशन, ये सब चीज़ों को बढ़ा रहा है cholinergic nervous system या फिर पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। उसके बाद बात करें नेक्स्ट जो पार्ट है, अब हमने ग्लैंड्स की बात कर ली, अब रेस्ट ऑफ द बॉडी में और क्या आएगा, एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल्स। अब जो एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल्स है उसमें क्या बात आपको याद रखनी है, कि एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल्स पे जो एम थ्री रिसेप्टर प्रेजेंट है, ये है एंडोथीलियम का सेल, एंडोथीलियल सेल है। ब्लड वेसल आपको पता है, blood vessel, endo blood vessel में बहुत सारे एंडोथीलियल सेल्स प्रेजेंट होते हैं इस तरह से। तो उनमें से एक सेल ये रहा। जब जो एंडोथीलियल सेल है उसके ऊपर मैंने बताया कौन सा रिसेप्टर है, एम थ्री, अभी तो बताया एम थ्री रिसेप्टर कहाँ प्रेजेंट है, एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल पे प्रेजेंट है। तो जो एम थ्री रिसेप्टर प्रेजेंट है एंडोथीलियल सेल पे, जब उस एम थ्री पे आके एसिटाइलकोलिन एक्ट करेगा तो उस सेल से रिलीज होता है एन ओ, नाइट्रिक ऑक्साइड। तो ये एन ओ का रिलीज करवाता है कौन, एंडोथीलियल सेल। मतलब जब एसिटाइलकोलिन एम थ्री रिसेप्टर के ऊपर एक्ट किया एंडोथीलियल सेल के, तो एंडोथीलियल सेल ने स्टिमुलेट होके क्या रिलीज कर दिया, नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज कर दिया। तो इसी वजह से एक्साइटेटरी बोला है। अभी नाइट्रिक ऑक्साइड क्या करता है, ये नाइट्रिक ऑक्साइड जब smooth muscles of blood vessel पे एक्ट करेगा तो ये कोज करता है रिलैक्सेशन। मतलब जब नाइट्रिक ऑक्साइड जो है जब वो स्मूथ मसल्स पे एक्ट करता है ब्लड वेसल की, तो वो, अब मैं बताता हूँ कैसे क्या करता है, वो थोड़ा सा बता देता हूँ। वो मायोसिन लाइट चेन काइनेज को क्या करा लेता है ना, डिफॉस्फोराइलेज करा देता, डिफॉस क्या बोलते हैं उसको, डिफॉस्फोराइलेशन करा देता है उसकी, किसकी, मायोसिन लाइट चेन की। तो मायोसिन लाइट चेन की डिफॉस्फोराइलेशन हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, रिलैक्सेशन हो जाएगा। मायोसिन लाइट चेन की डिफॉस्फोराइलेशन होने के कारण रिलैक्सेशन हो जाएगा। तो आपको सिंपल सी बात अभी जो याद रखनी है वो ये है कि जो नाइट्रिक ऑक्साइड जो रिलीज हुआ वो स्मूथ मसल पे एक्ट करके स्मूथ मसल्स की रिलैक्सेशन करवा देता है। तो स्मूथ मसल्स रिलैक्स करेंगी किसकी, ब्लड वेसल की, क्योंकि एंडोथीलियम, एंडोथीलियम कहाँ थी, ब्लड वेसल के अंदर प्रेजेंट थे एंडोथीलियम। तो जो एंडोथीलियम से जो नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज हुआ, ये नाइट्रिक ऑक्साइड स्मूथ मसल पे एक्ट करके smooth muscles of blood vessel को रिलैक्स करा दिया, जिस वजह से वैसोडाइलेशन हो सक-, होती है। अब आप बोलोगे भाई एम थ्री तो एक्साइटेटरी था, तो मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कराना चाहिए था इसको, तो वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन होनी, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि जो एम थ्री रिसेप्टर है वो स्मूथ मसल पे प्रेजेंट जो है वो काम नहीं कर रहा है। यहाँ पे एम थ्री जो एंडोथीलियल सेल पे प्रेजेंट है उसने नाइट्रिक ऑक्साइड को रिलीज करवाया है, तो नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज कराना क्या है, एक तरह से एक्साइटेटरी काम है, लेकिन जो नाइट्रिक ऑक्साइड अब रिलीज हो गया वो स्मूथ मसल को जाकर रिलैक्स करा देता है, जिस वजह से वैसोडाइलेशन हो जाती है। जबकि जो एम थ्री रिसेप्टर जो है उसकी थर्ड लोकेशन की बात करें तो वो है स्मूथ मसल्स। तो एम थ्री रिसेप्टर कहाँ है, ग्लैंड्स पे प्रेजेंट था, एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल्स पे था और स्मूथ मसल्स पे है। तो स्मूथ मसल पे तो ये कॉन्ट्रैक्शन ही कराएगा, ठीक है, लेकिन भाई ब्लड वेसल में डायरेक्टली स्मूथ मसल पे काम नहीं करता ना, पहले एंडोथीलियल सेल आते हैं फिर नीचे मसल आती है। तो पहले ही जब एंडोथीलियल सेल पे एक्ट कर जाता है एसिटाइलकोलिन, तो जिस वजह से नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज हो जाती है। लेकिन अगर डायरेक्टली स्मूथ मसल पे अगर एक्ट करेगा ना एसिटाइलकोलिन, तो वो कॉन्ट्रैक्शन ही करवाएगा, क्योंकि स्मूथ मसल्स पे जो एम थ्री रिसेप्टर प्रेजेंट है जब उस पर एसिटाइलकोलिन एक्ट करेगा तो वो कॉन्ट्रैक्शन कराएगा। कॉन्ट्रैक्शन मतलब ब्रोंकस में प्रेजेंट होगा तो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन, ब्लैडर की कॉन्ट्रैक्शन कराएगा, इंटेस्टाइन की कॉन्ट्रैक्शन कराएगा, और आई के अंदर जो प्रेजेंट है स्फिंक्टर प्यूपिला मसल उसकी कॉन्ट्रैक्शन कराएगा, जिस वजह से हो जाएगी मियोसिस, आँख का साइज हो जाएगा छोटा प्यूपिल का।
तो आपको जो ये कॉन्सेप्ट इसमें समझना था वो यही है। एम थ्री वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। एम थ्री कहाँ कहाँ था? ग्लैंड्स, ग्लैंड्स में सिक्रीशन बढ़ाई क्योंकि एम थ्री एक्साइटेटरी है। एंडोथीलियम से नाइट्रिक ऑक्साइड को रिलीज को बढ़ा दिया। अब ये नाइट्रिक ऑक्साइड ने वैसोडाइलेशन करा दिया, वो अलग बात है। लेकिन जब स्मूथ मसल्स पे अगर डायरेक्टली एसिटाइलकोलिन एक्ट करता है तो वो कॉन्ट्रैक्शन ही कराएगा, क्योंकि एम थ्री एक्साइटेटरी रिसेप्टर है भाई। तो एसिटाइलकोलिन जब एम थ्री रिसेप्टर पे एक्ट किया स्मूथ मसल्स की, तो उसने कॉन्ट्रैक्शन कराई, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन, ब्लैडर की कॉन्ट्रैक्शन, इंटेस्टाइन की कॉन्ट्रैक्शन और मियोसिस, मतलब आई की जो स्फिंक्टर प्यूपिला मसल है उसकी कॉन्ट्रैक्शन, जिस वजह से प्यूपिल का साइज डिक्रीज हो गया और मियोसिस होगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि मान लो कोई ब्लड वेसल है जिसकी एंडोथीलियम जो है वो डैमेज है, मान लो ये डैमेज एंडोथीलियम, तो एंडोथीलियम अगर डैमेज है तो डायरेक्टली मसल के ऊपर एक्ट कर जाएगा एसिटाइलकोलिन। मसल पे जो एम थ्री रिसेप्टर है, एसिटाइलकोलिन डायरेक्ट इसके ऊपर काम करके उस टाइम पे वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करवा देगा। तो वीसी का मतलब यहाँ पे वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन है। तो ऐसा नहीं है कि एसिटाइलकोलिन वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं करवा सकता। कब करवाएगा? अगर एंडोथीलियल डैमेज है तो। तो अगर कोई पूछे blood vessel with damaged endothelium, तब क्या कराएगा एसिटाइलकोलिन? तब वो वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन कराएगा। लेकिन अगर एंडोथीलियम इंटैक्ट है तब क्या कराएगा? वैसो डायलेशन कराएगा, क्योंकि एम थ्री रिसेप्टर पे, एम थ्री रिसेप्टर जो एंडोथीलियम पे प्रेजेंट है वो नाइट्रिक ऑक्साइड को रिलीज करवा देगा, जिस वजह से वैसोडाइलेशन हो जाएगी। तो ये बात होगी एम थ्री की। एम फोर एम फाइव इंपॉर्टेंट नहीं है, एम फोर एम टू की तरह काम करता है और एम फाइव एम वन की तरह काम करता है, ये बात याद रखना। एम, एम फोर क्या होगा? इनिबिटरी होगा, और एम फाइव क्या होगा? एक्साइटेटरी होगा। तो M one, M two, M three ये तीन इंपॉर्टेंट थे। एम वन स्टमक में, एम टू हार्ट में और M three rest of the body, जिसमें हमने पढ़ा ग्लैंड्स, अलग अलग हमारे ऑर्गन्स पढ़ लिए स्मूथ मसल्स के थ्रू, और एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल की बात कर ली। तो अब अगर हम नटशेल में बात करें कि एसिटाइलकोलिन करवा क्या रहा है, तो एसिटाइलकोलिन ये चीज़ें करवाता है, टोटल आठ चीज़ें जो मैंने लिखी है। डम्बल्स से मैंने इसकी वो बनाई है, इसका न्यूमोनिक है डम्बल्स, मेरे टीचर ने बताया था डम्बल्स, इसका न्यूमोनिक वही मैं आपको बता रहा हूँ, D U M B B E L S, ये है हमारा न्यूमोनिक एसिटाइलकोलिन के ओवरऑल जितने भी हमने पढ़ा है अब तक वो इफेक्ट को याद करने के लिए। डी से बन गया डायरिया। अभी डायरिया वर्ड तो मैंने पढ़ा ही नहीं अब तक, तो आपको याद आना चाहिए कि एम थ्री में मैंने आपको बताया था कि इंटेस्टाइन की कॉन्ट्रैक्शन करा रहा है। इंटेस्टाइन की कॉन्ट्रैक्शन होगी तो क्या होगा, जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट है वो बढ़ेगी, जिसके कारण क्या होगा, जो फीकल मटेरियल है वो जल्दी जल्दी बाहर जाएगा, जिस वजह से डायरिया होने के चांसेस बढ़ जाते हैं अगर एक्सेस अमाउंट में एसिटाइलकोलिन काम करेगा तो। यू से क्या आएगा, यूरिनेशन। अब बोलोगे यूरिनेशन तो नहीं बताया, अरे भाई मैंने बताया ब्लैडर की कॉन्ट्रैक्शन करा रहा है और ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो यूरिनेशन होती है। तो एसिटाइलकोलिन का काम है क्या, डायरिया करवा देता है, यूरिनेशन करवाता है। एम से मियोसिस, ये मैंने बताया था अभी, आई की आई को साइज को डिक्रीज कर देता है प्यूपिल को। बी से ब्रेडिकार्डिया, एम टू रिसेप्टर याद आ जाना चाहिए, हार्ट पे प्रेजेंट होता है। बी से ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन, ये मैंने अभी बताया था पीछे एम थ्री वाला काम। ई से M S S, M S S वही स्मूथ मसल्स, पेरिस्टालसिस मूवमेंट को बढ़ा देगा, वोमिटिंग हो जाएगी।
एल से लेक्राइमेशन, लेक्राइमेशन याद आ जाना चाहिए, एम थ्री ग्लैंड सिक्रीशन बढ़ा रहा है, लेक्राइमेशन उसके अंदर था, और एस से स्वेटिंग। तो ये आठ चीज़ें हैं जो एसिटाइलकोलिन कराता है। तो कभी भी आपको याद करना हो कि एसिटाइलकोलिन का फंक्शन क्या है हमारी बॉडी में, तो ये आठ चीज़ें हैं। डायरिया, यूरिनेशन, डायरिया से आपका मतलब होना चाहिए इंटेस्टाइनल कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। यू से यूरिनेशन, एम से मियोसिस, बी से ब्रेडिकार्डिया, बी से ब्रोंकियल ब्रोंकियो कॉन्स्ट्रिक्शन, ई से एमेसिस, एल से लेक्राइमेशन और एस से स्वेटिंग। तो इस वीडियो में हमने पूरे एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स की बात की और एसिटाइलकोलिन का हमारी बॉडी पे क्या इफेक्ट होता है इसकी बात की। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे cholinergic drugs से कौन कौन से ड्रग्स हम देते हैं, ठीक है, जो एसिटाइलकोलिन के इफेक्ट को बढ़ाते हैं उनकी बात करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.